सुपारी कटिंग मसीन डोए एंजिनियरिंग 9595238590 यह डर्ष्ट जाली है आप चेक करिए इसमें डर्ष्ट जाली आप अलग अलग प्रकार का लगा सकते है जितने टाइप में आपको जैसा आपको सुपारी में से जो कटिंग में से डर्ष्ट रिमूब करना है उसी साब से आप इसमें जाली लगा सकते हैं आपके सुपारी का जो कटिंग होता है उसमें से जो डर्ष्ट होता है जो वेस्टेज माल होता है वो साइड में निकलेगा यह मल्टी मल्टी वाला जाली है लगबग हमारे कंपनी का सौ के उपर जाली बनता है एक एक आदा आदा एमेम का फरक में जाली होता है, सव के उपर जाली होता है, जिसा एक एमेम हो गया, देड एमेम हो गया, पावने दो एमेम हो गया, चार एमेम हो गया, पाच एमेम हो गया, इसी सब से फरक में जाली सव के उपर हमारे या मिल जाता है, पावडर कोटिंग का पेंट होता है मशीन में, और कार्बन स्टील मेटल में ब्लेड होती है, आप कटिंग देख सकते हैं, इस प्रकर का सेंपल निकलेगा प्रॉपर, जो चौकुन दाना बोलते हैं, ये आप देख सकते हैं, एक एमेम से लेके 15 एमेम तेक इसी मसिन में कटिंग होगा, आपको अलग-अलग मसिन लेने की ज सिर्ग 10 एमेम, 14 एमेम, 15 एमेम, एक ही मसिन में आप अपने हिसाब से जाली लगा के कटिंग कर सकते हैं, मकिन एक ही रहेगा, बिक सर्फ जाली भॉकर ये रहेगा, इस तनी कटिंग करना होता हैं उस उनजग अपना की से जनी करह कर लेकिने हैं, आप को अलग-ग-व्रॉ कोकंदाने का कि caniste माल कटिंग होगा इसका क्योंकि इष्म कारबन स्टिल में ब्लेड लगा है तो इसमें वेस्टेज भी बहुत कम आएगा हमा जो मशीन है उसमें कारबन श्टेम का ब्लेड लगने के कारण सौव केजि कुटिंग आपका पाच केजी वेस्टेज माल निकलेगा इंडिया में डोए इंजिनेरिंग कमपणी ऐसी है जो सबसे कम वेस्टेज माल निकालने वाली मशिन बनाती है कारबन स्टिल का ब्लेट रहेगा सुपर कॉलिटी आएगा